नमो नारायण मित्रों, मैं राहुल ईश्वर आप सभी का स्वागत करता हूं भाग्य मंथन में। आज हम बात करेंगे मकर राशि के जनवरी महीने के राशिफल के बारे में, जो कि चंद्र कुंडली के ऊपर आधारित होगा। आप सभी को नववर्ष की ढेरों शुभकामनाएं। इस वर्ष आपकी सभी शुभ मनोकामनाएं पूर्ण हो। जनवरी महीने का सामान्य घटनाक्रम। आपकी चंद्र कुंडली के अनुसार 1 जनवरी को चंद्रमा आपके अष्टम भाव में विराजमान है, जो कि आपको समस्या में डाल सकता है। 2 और 3 को फिर से समय सामान्य रहेगा। 4 से लेकर 8 तारीख तक धन संबंधी मामलों में आप भाग्यशाली सिद्ध होंगे। आपके द्वारा किए सामान्य प्रयास भी सफल हो जाएंगे। 9 और 10 को स्वास्थ्य में गड़बड़ी और धन खर्च होने के योग बनेंगे। 11 और 12 तारीख का दिन आपके लिए प्रगति देने वाला साबित होगा और आपके सम्मान में भी वृद्धि होगी। 13 से 16 तक आपका मनोबल सफलता के उच्चतम शिखर पर होगा। सामूहिक कार्यों में आपकी भागीदारी की समाज में प्रशंसा होगी और इसका सीधा फायदा आपके व्यापार को मिलेगा। 18 से 21 तारीख तक समय अनुकूल नहीं होगा, जिसके चलते आपका मन भी खराब रहेगा। आपकी अच्छाई का लोग गलत फायदा उठाएंगे। 22 से 28 तारीख तक का समय मिले जुले प्रभाव देने वाला साबित होगा। जनवरी महीने का समापन सामान्य होगा। आर्थिक स्थिति। जनवरी का महीना आर्थिक दृष्टिकोण से मिले जुले फल देने वाला साबित होगा। धन प्राप्ति को लेकर आप कठोर मेहनत करेंगे, लेकिन प्रतिफल प्रतिकूल रहेंगे। 4 से 8, 11 और 22 तारीख का समय आपके लिए धनदायक सिद्ध होगा। 1, 9, 10 और 27, 28 को धन का लेन देन करते हुए बहुत अधिक सतर्क रहें। भवन भूमि के विक्रय और छोटी अवधि के निवेश में भी लाभ के योग बनेंगे। करियर और व्यापार। नौकरी पेशा लोगों के लिए जनवरी का महीना मध्यम फल देने वाला साबित होगा। कार्यस्थल पर किसी भी प्रकार के विवाद को बढ़ने से रोकें। 4, 5, 6 तारीख नौकरी करने वालों के लिए कोई खुशखबरी लेकर आएगी। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनके लिए 11 और 12 तारीख शुभ साबित होंगी। व्यवसाय करने वालों के लिए समय अच्छा रहेगा, लेकिन सावधानी बरतने की सलाह भी दी जाती है। इस समय कार्यस्थल पर समय से पहुंचें और वहां की गतिविधियों पर नजर रखें। 7 और 8 तारीख को बड़ा लाभ हो सकता है। परिवार। परिवार को लेकर आपका सकारात्मक दृष्टिकोण और धैर्य ही परिवार को जोड़ के रखने का कारण है। आपकी ओर से मेल जोल बढ़ाने की एक और अच्छी पहल होगी जो कि सफल भी होगी। 15 और 16 तारीख का समय पारिवारिक गतिविधियों में शामिल होने का होगा। आपसी मन मुटाव कम होगा। सभी लोग अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे और खुश रहेंगे। महीने के दूसरे हिस्से में परिवार में वृद्ध लोगों का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। जीवन साथी के रवैये में बदलाव दिखेगा और वैचारिक मतभेद शांत होते दिखेंगे। प्रेम संबंध, प्रेम संबंधों को लेकर समय शुभ रहेगा, मतभेदों में कमी आएगी। 9 और 10 तारीख को कुछ पुरानी बातों के चलते अशांति का माहौल बन सकता है, लेकिन उसके बाद से महीने के अंत तक समय सामान्य रहेगा। शिक्षा, विद्या प्राप्ति में कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। परिवार की ओर से कुछ चीजें आपकी एकाग्रता भंग करेंगी। समस्याओं से निपटकर आपको शिक्षा पर दोबारा ध्यान लगाना चाहिए। बुरी संगत से दूर रहें। झूठे आरोप लगने का समय साबित हो सकता है, क्योंकि इस समय राहु ग्रह तृतीय स्थान से गोचर कर रहे हैं। किसी नए कोर्स में प्रवेश लेने के लिए यह समय ठीक रहेगा। स्वास्थ्य, नेत्रों के कारण सिरदर्द और चक्कर आने की शिकायत बन सकती है। 15 तारीख तक नेत्र विकार परेशान कर सकते हैं। इस समय आपकी चंद्र कुंडली के द्वितीय और द्वादश भाव में शनि और सूर्य पाप कर्तकी योग बना रहे हैं, इसलिए वाहन चलाते हुए लापरवाही ना करें। हेलमेट जरूर पहनें और ट्रैफिक नियमों का पूर्ण पालन करें। चलिए बात करते हैं उपायों की। उपाय नंबर 1, शनिवार के दिन काले रंग की गाय को रोटी में गुड़ डालकर खिलाएं। काली रंग की गाय ना मिले तो किसी भी रंग की गाय को गुड़ रोटी खिला सकते हैं। उपाय नंबर 2, प्रतिदिन घर से बाहर निकलने से पहले शनि मृत्युंजय स्त्रोत का पाठ करें। उपाय नंबर 3, शनिवार के दिन मंदिर में काले तिलों का दान काले रंग के कपड़े में रखकर करें। उपाय नंबर 4, शनिवार के दिन घर में शमी वृक्ष लगाएं और रोज उसका पूजन किया करें। उपाय नंबर 5, पारिवारिक शांति सदैव बनी रहे और जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद ना हो, इसके लिए मंदिर में केले का वृक्ष लगवाएं। इसी के साथ आपसे आज्ञा चाहते हैं, आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो। नमो नारायण।